मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं CAREER MITRA के यूट्यूब चैनल को। दोस्तों, Mahesh barnwal की ये बुक है ज्योग्राफी की, इसको हम आज से फिनिश करेंगे। सो हमारी यहाँ कोशिश है कंप्लीट बुक को कवर अप करने की। सो आप बस चैनल के साथ बने रहिए। पहली बार चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब करना ये सबसे पहला काम है जो आपको करना है। चैनल को सब्सक्राइब करिए, नोटिफिकेशन बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस करिए, ठीक है। और इसके साथ ही टेलीग्राम जो चैनल है हमारा उससे ज़रूर अटैच हो जाइए, क्योंकि कई बार ऐसा होता है जब यूट्यूब पर नोटिफिकेशन नहीं मिल पाता आपको, सो एटलीस्ट टेलीग्राम के थ्रू आपको पता चल पाए कि नया वीडियो अपलोड हो गया है, इसलिए आप टेलीग्राम जो हमारा ग्रुप है इसको ज़रूर ज्वाइन करें, ठीक है। सो आइए आज स्टार्ट करते हैं अपने पहले चैप्टर को। कल जो हमारा इंट्रोडक्टरी वीडियो था वो प्लेलिस्ट में है, उसको जाकर आप देख सकते हैं। उसमें ब्रह्मांड को हमने स्टार्ट किया था, आज उससे आगे बढ़ेंगे। कल जो हमने बात करी थी उसमें हमने देखा था कि ब्रह्मांड के रहस्यों को जानने के लिए European Centre for Nuclear Research यानी कि सर्न ने 2010 में जेनेवा में एक प्रयोग किया था, ठीक है। सो उसमें उन्होंने हिग्स बोसॉन, ये जो कण है, इनके निर्माण को, इनका निर्माण करने की कोशिश करी थी। तो आगे हम आज यहीं से देखेंगे। सो अगर हम बात करें हिग्स बोसॉन की, ठीक है, सो ये पूरा प्रयोग क्यों करा गया, ये सबसे पहली चीज़ ये है, ठीक है, कि प्रयोग क्यों करा गया। तो प्रयोग इसलिए करा गया कि अब तक कई सारी ऐसी अनसुलझी अवधारणाएं थीं जिनको जानना, जिनको समझना बेहद ज़रूरी था, जिसमें डार्क मैटर, डार्क एनर्जी, एक और डायमेंशन या फिर गॉड पार्टिकल, ये अलग-अलग नाम से इन अवधारणाओं को जो अभी तक रहस्यमयी थी इनको नहीं सुलझाया जा सका था, ठीक है। सो इन सबको क्लियर करना था, इन सबको समझना था कि ये क्या चीज़ है। तो डार्क एनर्जी ऊर्जा का एक रहस्यमय रूप होता है जो ब्रह्मांड के लगभग अड़सठ फीसदी हिस्से का निर्माण करता है। अब यहाँ पर अगर हम डार्क शब्द की बात करें, ठीक है, तो अभी हमने क्या बात करी, अभी हमने बात ये करी कि ये जो पूरा प्रयोग करा गया इसका बेसिक पर्पस क्या था कि ये जो अनसुलझे रहस्य है जिसमें dark energy, dark matter, god particle, ये अलग-अलग नाम है उसके, इसको समझने के लिए पूरा ये प्रयोग करा गया, ठीक है। सो अब यहाँ पर हमने बात कर ली कि भैया डार्क एनर्जी एग्जैक्टली है क्या। तो डार्क एनर्जी क्या है कि ऊर्जा का एक रहस्यमयी रूप है और जिससे लगभग अड़सठ फीसदी जो हमारा ब्रह्मांड है, यूनिवर्स है, इसका निर्माण हुआ है। सो यहाँ पर डार्क की बात करें तो ऑब्वियस सी बात है, डार्क वो चीज़ है जिसको अभी तक हम जान नहीं पाए हैं, ठीक है। अब वस्तुतः इस महाप्रयोग के पहले वे, पहले से वैज्ञानिक लगभग पंद्रह अरब वर्ष पहले हुई ब्रह्मांडीय परिघटना को प्रयोगशाला में दोहराना चाहते थे। That means कि जो बिग बैंग हमने देखा था लास्ट वीडियो में कि बिग बैंग थ्योरी क्या थी और जो ब्रह्मांड का निर्माण हुआ उसके बारे में सबसे ज़्यादा जो मानी जाने वाली अवधारणा है वो बिग बैंग थ्योरी है कि पहले सब कुछ सेंट्रलाइज था, मतलब एक टोटल एक चीज़ थी जो बहुत डेंस थी और बहुत ज़्यादा उसके अंदर एनर्जी थी। उसके बाद उसमें विस्फोट होता है, उसके बाद जितने तारे हैं और जितने ये ग्रह उपग्रह सब कुछ जो है उसके बाद ही बनते हैं, ठीक है।
So that was in Big Bang theory. So अब उस जो बिग बैंग थ्योरी है, ठीक है, वो मतलब उसके रहस्य को और समझना है, ठीक है, मतलब इन्होंने जो पूरी ये प्रयोग करा प्रयोगशाला में यानी कि लेबोरेटरी में, तो उसका बेसिक पर्पस ये था कि जो इतने करोड़ साल पहले या फिर अरब वर्ष पहले जो घटना हुई थी प्राकृतिक, जिसकी वजह से तारे और ग्रह उपग्रह बने, तो उसी को प्रयोगशाला में दोहराया जाए, ठीक है। तो इसी के लिए इस पूरे प्रयोग को किया गया। अब यहाँ पर ऐसी अवधारणा है कि गॉड पार्टिकल, इसके नाम से जाने जाने वाला जो हिग्स बोसॉन है, इसी से ब्रह्मांड का निर्माण हुआ है और इसी से जो है रहस्य छिपे हुए जो है वो पता। अब ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है कि इसे परमाणु की सबसे आधारभूत इकाई माना जाता है। किसको? हिग्स बोसॉन को, ठीक है। अब ये जो महाप्रयोग सर्न ने करा, ये फाइनली 2012 में इसका एंड हुआ और एंड इस तरीके से हुआ क्योंकि यहाँ पर एक सब एटॉमिक पार्टिकल इसकी खोज करी गई। ये जो सब एटॉमिक पार्टिकल था किसका था? हिग्स बोसॉन का। तो ये इसका यहाँ पर सक्सेस रहा था। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं आकाशगंगा यानी कि गैलेक्सी। आसमान में आप देखते हैं हजारों तारे हैं, लाखों तारे हैं, अरबों तारे हैं, ठीक है, बट हमें काफ़ी कुछ कम ही देखने को मिलते हैं। रीज़न बीइंग कि हमारा एक एरिया है जहाँ तक हम देख सकते हैं। सो, हम इन आकाशगंगाओं के बारे में ही यहाँ पर अब बात करेंगे। सो, आकाशगंगा, ठीक है, या फिर गैलेक्सी। तो सबसे पहले हम बात करें भैया सबसे बड़ा क्या है? यूनिवर्स यानी कि ब्रह्मांड। ब्रह्मांड में लगभग 100 अरब आकाशगंगाएं हैं। अब ये जो आकाशगंगा हैं, इन आकाशगंगाओं में असंख्य तारे हैं, इनको हम काउंट भी नहीं कर सकते। और ये एक विशाल पुंज होता है इस इन आकाशगंगाओं में, जिसमें एक केंद्रीय बल्ज होता है और तीन होती हैं घूर्णशील भुजाएं। आकाशगंगा की हम बात कर रहे हैं कि आकाशगंगा में असंख्य तारों का एक विशाल पुंज होता है जिसमें एक केंद्रीय बल्ज होता है और तीन घूर्णशील भुजाएं होती हैं। ये जो तीनों घूर्णशील भुजाएं हैं अनेक तारों से निर्मित होती हैं। सबसे ज़्यादा तारों की डेंसिटी कहाँ पर होती है? वो होती है केंद्रीय बल्ज यानी कि सेंट्रल बल्ज में, ठीक है। अब ये जो हमारा तारों का संकेंद्रण है सबसे ज़्यादा कहाँ पर होता है? जैसे मैंने अभी बताया केंद्रीय बल्ज में। हर एक आकाशगंगा में लगभग 100 अरब तारे हैं। आकाशगंगाओं के प्रतिसरण नियम का जो प्रतिपादन करा वो एडविन पी हबल ने करा 1920 में। ये आपको ज़रूर याद रखना है कि आकाशगंगाओं के प्रतिसरण का नियम एडविन पी हबल ने 1920 में किया था। इसका ईयर भी याद रखना है आपको और किसने किया था ये भी याद रखना है। इसके बाद ये जो टर्म आप देख रहे हैं लिमन अल्फा ब्लॉब्स, ये ज़रूर याद रखनी है कि लिमन अल्फा ब्लॉब्स है क्या। ये एक तरीके की आकाशगंगाओं और गैसों का समूह है, बहुत ज़्यादा मतलब विशाल का है, बहुत बड़ा साइज है इसका। इसमें लगभग 20 करोड़ प्रकाश वर्ष चौड़ी ये आकाशगंगा है, ठीक है, या फिर उसका हम कहें आकाशगंगा और गैसों का समूह है। इसका आकार आपको याद रखना है कैसा है, अमीबा के प्रकार का है। तो एग्जाम में जो आएगा आपसे वो इस तरीके से नहीं आएगा कि ये कितनी आकाशगंगाएं हैं इसमें या फिर क्या है। दो चीज़ें आ सकती हैं, एक कि लिमन अल्फा ब्लॉब्स, इसका शेप कैसा है, तो अमीबा के आकार का है, ये याद रखना है। दूसरा, आपसे ये पूछा जा सकता है कि इसमें सिर्फ आकाशगंगाएं हैं या फिर आकाशगंगाओं और गैसों का समूह है, तो ये चीज़ याद रखनी है, ठीक है। इसके बाद इस विशालकाय संरचना की आकाशगंगाएं जो हैं ब्रह्मांड में उपस्थित अन्य आकाशगंगाओं के अपेक्षा एक दूसरे से चार गुना निकट हैं। चलिए नेक्स्ट चलते हैं एंड्रोमेडा पर। अब एंड्रोमेडा जैसे ही आपने नाम सुना होगा आपको समझ में आया होगा कि भैया ये तो हमारी जो आकाशगंगा है जिसको हम मंदाकिनी बोलते हैं उसके नियर बाई है, सबसे नियर बाई, ठीक है। अब कितना नियर बाई है, 2.2 मिलियन प्रकाश वर्ष की दूरी पर है। हमारी जो आकाशगंगा है उसकी आकृति कैसी है, सर्पिल है। मिल्की वे, रात में जो हम तारों का समूह देखते हैं आसमान में, ठीक है, जो हमारी आकाशगंगा का ही एक भाग है उसी को बोला जाता है मिल्की वे। ओरियन नेबुला, ये क्या है? ये हमारी आकाशगंगा के सबसे शीतल और चमकीले तारों का समूह है। तो ये भी आपको यहाँ पर याद रखना है कि ओरियन नेबुला क्या है, ठीक है। हमारी आकाशगंगा का जो व्यास है ये लगभग एक लाख प्रकाश वर्ष है। सो अब हम आगे मूव ऑन करते हैं। सो अगर हम बात करते हैं कि आकाशगंगाओं के समूह को क्या बोला जाता है या उनकी श्रृंखलाओं को क्या बोला जाता है, तो उसको बोला जाता है सुपर क्लस्टर, ठीक है। अब ये जो सरस्वती सुपर क्लस्टर है ये ब्रह्मांड में अब तक ज्ञात सर्वाधिक वृहद संरचनाओं में से एक है, यानी कि सबसे बड़ी संरचनाओं में से एक है सरस्वती सुपर क्लस्टर। सूर्य हमारी आकाशगंगा का एक भाग है या फिर एक तारा है, ठीक है। और ये जो आकाशगंगा है मतलब हमारी, उसकी परिक्रमा 20 मिलियन सॉरी 20 करोड़ या फिर 200 मिलियन वर्षों से भी अधिक समय से कर रहा है। आगे हम बात करें प्लेनिमस सौरमंडल की। अब यहाँ पर हम बात करते हैं सूर्य की। सूर्य जो है वो हमारी आकाशगंगा का एक तारा है और आकाशगंगा की परिक्रमा लगभग 20 करोड़ वर्षों से अधिक समय से ये कर रहा है। इसके बाद प्लेनिमस की बात करें तो प्लेनिमस क्या है, ये सौरमंडल से बाहर बिल्कुल एक जैसा दिखने वाला जुड़वा पिंडों का एक समूह है। इसके बाद साइप्रस या फिर डॉग स्टार की बात करें तो ये पृथ्वी से 9 प्रकाश वर्ष की दूरी पर है और सूर्य के दुगने द्रव्यमान वाला एक तारा है। सो आपसे एग्जाम में ये पूछा जा सकता है कि भैया ये जो साइप्रस है या फिर ये डॉग स्टार है ये एग्जैक्टली क्या है। खाली अगर साइप्रस का नाम आ गया तो आपको यहाँ पर ये पहचानने में हो सकता है, नहीं पढ़ा होता तो दिक्कत होती कि ये तारा है या फिर कोई और चीज़ है। तो अब आपको ये चीज़ क्लियर है, ठीक है। और ये सूर्य से 20 गुना अधिक चमकीला है और रात्रि में दिखाई पड़ने वाला सर्वाधिक चमकीला ये तारा है। इसके बाद आगे हम बात करें प्रॉक्सिमा सेंचुरी की, तो प्रॉक्सिमा सेंचुरी जो है ये सूर्य का निकटतम तारा है, ठीक है।
सूर्य का निकटतम तारा अगर पूछा जाएगा तो वो क्या है? प्रॉक्सिमा सेंचुरी। ये सूर्य से 4.3 प्रकाश वर्ष की दूरी पर है। गैलीलियो ने 1609 में पहली बार दूरबीन का प्रयोग करते हुए रात में आकाश का अध्ययन किया था और उन्होंने ऐसे तारों की पहचान की जिन्हें नंगी आंखों से नहीं देखा जा सकता। तो गैलीलियो का ये यहाँ पर कंट्रीब्यूशन यहाँ पर मेंशन किया गया है। इसके बाद आपको इसरो के द्वारा निर्मित जो एक दूरबीन है, जो एशिया की सबसे बड़ी दूरबीन है, ठीक है, इसको क्या बोला गया है? मल्टी एप्लीकेशन सोलर टेलीस्कोप यानी कि मस्ट। इसका निर्माण किसने करा? इसरो ने करा। कब करा? 2015 में, और राजस्थान के उदयपुर के फतेह सागर में ये स्थित है। ये सारी चीज़ें इसके बारे में आपको याद रखनी है। इस दूरबीन से सूर्य के प्रति मिनट डिजिटल वेलोसिटी की तस्वीरें प्राप्त कर सूर्य के विषय में अधिक से अधिक जानकारी प्राप्त की जा सकेगी और इससे दिन में आकाशीय गतिविधियों पर भी नज़र रखी जा सकती है। ये इसरो का कंट्रीब्यूशन है, गैलीलियो का कंट्रीब्यूशन अभी हमने देखा। इसरो का कंट्रीब्यूशन आपको याद रखना है, ठीक है, कि मस्ट ये ईयर आपको याद रखना है 2015, और मल्टी एप्लीकेशन सोलर टेलीस्कोप के बारे में आपको याद रखना है कि इससे सूर्य के बारे में जानकारी प्राप्त हो सकेगी और दिन में जो चीज़ें हो रही हैं वो पता चल पाएंगी। इसके बाद चाइना की बात करें तो चाइना ने दुनिया की सबसे बड़ी रेडियो दूरबीन फास्ट यानी कि 500 मीटर अपर्चर स्फेरिकल रेडियो टेलीस्कोप इसका निर्माण किया। तो किसने करा? चाइना ने। नासा की बात करें तो स्पिट्जर अंतरिक्ष टेलीस्कोप द्वारा ट्रिपिस्ट वन नाम का जो एक सौरमंडल है वो इसने खोजा, जिसका नाम चिली में स्थित रोबोटिक टेलीस्कोप ट्रेपिस्ट के नाम पर रखा गया और स्पिट्जर स्पेस टेलीस्कोप को लगभग 16 वर्षों के बाद 30 जनवरी 2020 में सेवानिवृत्त कर दिया गया। सो ये सारी चीज़ें किसके बारे में, जो स्पिट्जर, हो सकता है एग्जाम में इस तरीके से आ जाए कि इस स्पिट्जर जो ये टेलीस्कोप थी इसका कौन सी एजेंसी से संबंध है, तो आपको याद रखना है कि नासा से है, ठीक है। इसके बाद जेम्स वेब दूरदर्शी या फिर टेलीस्कोप, ये देखिए अभी लाइमलाइट में भी रहा था, न्यूज़ में भी काफ़ी रहा था, तो इसके बारे में याद रखिएगा कि ये जो है विश्व की सबसे बड़ी अंतरिक्ष दूरदर्शी है। इसका प्रक्षेपण एरियन 5 रॉकेट के माध्यम से 25 दिसंबर 2021 को फ्रेंच गुयाना से किया गया और यह अब तक अंतरिक्ष में प्रक्षेपित सबसे बड़ी दर्पण से युक्त विशालकाय अवरक्त दूरबीन यानी कि इंफ्रारेड टेलीस्कोप है। अब इसके बारे में जो आप याद रखेंगे, पहला ये नासा की है, दूसरा दिसंबर 2021 में इसको जो है अंतरिक्ष में प्रक्षेपित किया गया।
और ये किस तरीके की है? इंफ्रारेड टेलीस्कोप है, ठीक है। और ये नासा, यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी और कनाडाई जो अंतरिक्ष एजेंसी है इसका साझा मिशन है। ये ज़रूर याद रखना है कि कौन-कौन नासा के साथ रहा इस पूरे प्रोजेक्ट में। तो नासा है, सर्न है और ये कनाडाई जो अंतरिक्ष एजेंसी है ये इसमें है, ठीक है। और इसे हबल दूरबीन का उत्तरवर्ती या फिर सक्सेसर माना जाता है। चलिए अब मूव ऑन करते हैं आगे। सो जो जेम्स वेब टेलीस्कोप है इसकी सहायता से क्या-क्या चीज़ें पॉसिबल हैं या फिर क्या उद्देश्य है। तो सबसे पहली चीज़ की जो हम देखते हैं बिग बैंग के बाद में प्रथम प्रदीप्त चमक यानी कि ल्यूमिनस ग्लोज, इससे लेकर सौर प्रणालियों के जो क्रमिक विकास हुआ है इस सब का इससे स्टडी की जा सकती है। दूसरी बात ट्रैपिस्ट वन, ये सौरमंडल पर जो जीवन की संभावनाएँ हैं इसकी तलाश करेगा जो आपका जेम्स वेब टेलीस्कोप है। अब ये जो ट्रैपिस्ट वन है, ठीक है, ये एग्जैक्टली है कहाँ पर? तो ये हैबिटेबल या फिर गोल्डीलॉक जोन में है। गोल्डीलॉक जोन का मतलब क्या है? गोल्डीलॉक जोन का मतलब ये है कि कोई भी सौरमंडल है तो वहाँ पर जो उसका तारा है या फिर सूर्य कहें उस सौरमंडल का, तो उससे एक निश्चित दूरी पर जहाँ पर ग्रहों का जो तापमान है जो जीवन के उपयुक्त हो वो क्षेत्र होता है गोल्डीलॉक एरिया या फिर गोल्डीलॉक जो क्षेत्र है या फिर हैबिटेबल एरिया है, ठीक है। सो उस सब के बारे में इस दूरबीन के माध्यम से पता चल पाएगा। आइए अब नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं। अगला टॉपिक है यहाँ पर तारे, उनकी उत्पत्ति और उनका विनाश, यानी कि ओवरऑल उनके लाइफ साइकिल की हम बात कर रहे हैं। सो आकाश गंगाओं की हमने बात करी, हमने ब्रह्मांड की बात करी, तो ब्रह्मांड में क्या है? ब्रह्मांड में बहुत सारी आकाश गंगाएं हैं। अब ये आकाश गंगाएं ब्रह्मांड में घूमती रहती हैं और उनके घूमने से क्या होता है कि ब्रह्मांड में जो गैसेस हैं, जो गैसों के बादल हैं, वो प्रभावित होते हैं। जब वो गैसों के बादल प्रभावित होते हैं तो उनमें क्या होता है, परस्पर गुरुत्वाकर्षण होता है, यानी कि ग्रेविटेशन होता है, जिसकी वजह से ये जो गैसों के बादल होते हैं इनके केंद्र में नाभिकीय संलयन यानी कि न्यूक्लियर फ्यूजन स्टार्ट होता है। न्यूक्लियर फ्यूजन का मतलब क्या होता है कि दो हाइड्रोजन एटम आपस में जुड़ेंगे और एक हीलियम नाभिक जो है वो बनेगा और बहुत सारी मात्रा में एनर्जी निकलेगी, ठीक है। और इस अभिक्रिया को होने के लिए भी, मतलब नाभिकीय संलयन को होने के लिए भी बहुत ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत होती है, तभी ये अभिक्रिया स्टार्ट हो सकती है, ठीक है। सो अब ये जो नाभिकीय संलयन स्टार्ट होता है जिसमें हाइड्रोजन जो होता है वो हीलियम में बदलना शुरू हो जाता है, इसी अवस्था को या फिर इसी अवस्था में हम कहें तो तारा जो होता है वो बनने लगता है। केंद्र का जो हाइड्रोजन होता है वो समाप्त होने के कारण तारे का जो केंद्रीय भाग होता है वो संकुचित और गर्म हो जाता है, यानी कि वो कंप्रेस्ड हो जाता है और हॉट हो जाता है। लेकिन इसके बाहर अगर हम बात करें तो बाहर जो हाइड्रोजन है उसका हीलियम में बदलना जारी रहता है। धीरे धीरे तारा ठंडा होकर लाल दिखाई देने लगता है, जिसे रक्त दानव या फिर रेड जाइंट ये कहा जाता है। इसके बाद हीलियम कार्बन में और कार्बन भारी पदार्थ जैसे कि लोहा हो गया उसके अंदर चेंज होने लगता है।
इसके बाद क्या होता है, तारे में एक तीव्र विस्फोट होता है जिसको सुपरनोवा विस्फोट यानी कि सुपरनोवा एक्सप्लोजन कहते हैं। अगर तारे का द्रव्यमान ये 1.4 ms यानी कि मास ऑफ सन इससे कम होता है तो वह अपनी नाभिकीय ऊर्जा को खोकर श्वेत वामन यानी कि व्हाइट ड्वार्फ में बदल जाता है, जिसे फॉसिल स्टार या फिर जीवाश्म तारा भी कहा जाता है। ठीक है, इसके बाद जब ये श्वेत वामन ठंडा होकर काला वामन यानी कि ब्लैक ड्वार्फ में चेंज हो जाता है। अब अगर 1.4 ms यानी कि मास ऑफ सन, इसको क्या बोला जाता है, तो इसको बोला जाता है चंद्रशेखर सीमा। अगर इससे ज़्यादा यानी कि 1.4 ms से ज़्यादा द्रव्यमान होता है तो उसमें मुक्त रूप से घूमते हुए इलेक्ट्रॉन बहुत ज़्यादा वेग की वजह से नाभिक को छोड़कर बाहर चले जाते हैं और न्यूट्रॉन बचे रह जाते हैं। इस अवस्था को न्यूट्रॉन तारा या फिर पल्सर कहा जाता है। सो पल्सर के बारे में आपको यहाँ पर समझ में आ गया होगा कि इसके अंदर सिर्फ क्या होता है, न्यूट्रॉन बचे रह जाते हैं। अब ये जो न्यूट्रॉन तारा है ये भी असीमित समय तक सिकुड़ता चला जाता है, यानी कि जो न्यूट्रॉन तारा है इसमें अत्यधिक परिमाण में द्रव्यमान अंततः एक ही बिंदु पर संकेंद्रित हो जाता है और इसी को जो है एक आ, मतलब आखिरी में जाके क्या बोला जाता है, ब्लैक होल बोला जाता है, जो वहां पर जाकर वो संकेंद्रित हो गया एक ही पॉइंट पर जाकर। ठीक है, और इस ब्लैक होल से किसी भी द्रव्य यहाँ तक कि प्रकाश का पलायन भी नहीं हो सकता और इसीलिए ब्लैक होल को देखा नहीं जा सकता, क्योंकि जब उसके अंदर लाइट जो है ट्रेवल नहीं कर सकती, ठीक है, सो ऑब्वियस सी बात है उसको हम देख ही नहीं सकते। ठीक है, तो 1960 के दशक में ब्लैक होल की संकल्पना जॉन व्हीलर ने की थी, ये वाला पॉइंट आपको यहाँ पर याद रखना है। और रॉक ब्लैक होल दो या दो अधिक, दो से अधिक जो है ब्लैक होलों का एक समूह होता है, तो रॉक ब्लैक होल क्या है ये आपको यहाँ पर याद रखना है। क्वेसर एक चमकीला खगोलीय पिंड है जो अत्यधिक मात्रा में ऊर्जा उत्सर्जित करता है। इसके बाद आगे हम बात करें इवेंट होराइजन यानी कि घटना क्षितिज। ये जो दृक्काल या फिर स्पेस टाइम में एक ऐसी सीमा है जो ब्लैक होल के चारों ओर के क्षेत्र को परिभाषित करता है। ठीक है, अगर हम एमआईटी की बात करें, यानी कि अमेरिका का जो ये मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है और जो मैक्स प्लैंक इंस्टीट्यूट है जर्मनी का, इनके जो वैज्ञानिकों का पूरा एक दल था उसने विश्व भर में फेलो रेडियो टेलीस्कोपों का एक नेटवर्क बनाया है जिसे इवेंट होराइजन टेलीस्कोप या फिर EHT इस परियोजना के नाम से जाना जाता है। तो ये यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि EHT में कौन-कौन शामिल है। तो एक तो इसके अंदर कौन शामिल है, जो आपका जर्मनी का ये इंस्टीट्यूट है, ठीक है, मैक्स प्लैंक इंस्टीट्यूट, दूसरा एमआईटी अमेरिका का। ये दो इंस्टीट्यूट जो हैं वो इसमें ईएचटी परियोजना में शामिल हैं। अब इसके माध्यम से ब्लैक होल की तस्वीरें खींचने का प्रयास किया जा रहा है। इनसे मिले आंकड़ों को वेरी लॉन्ग बेसलाइन इंटरफेरोमेट्री यानी कि VLBI तकनीक द्वारा एक साथ समायोजित कर उसका विश्लेषण किया जाएगा। इस आभासी टेलीस्कोप की सहायता से वैज्ञानिक हमारी आकाशगंगा यानी कि मिल्की वे के केंद्र में स्थित सेट्रोसियस ए, सेगिटेरियस ए नाम का जो ब्लैक होल है उसका पर्यवेक्षण करेंगे, उसका मतलब देखेंगे उसको क्या कुछ है इसके अंदर, ठीक है। सो इसके साथ ही वैज्ञानिक पृथ्वी से तिरपन मिलियन प्रकाश वर्ष की दूरी पर स्थित मेसियर 87 नामक आकाशगंगा के केंद्र में स्थित ब्लैक होल का भी अध्ययन करेंगे। सो ये तो इसकी बात है। I don't think कि ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, बट एक बार देख लेना, दैट इज़ इनफ। अब हम चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, जो कि है आपका सौर मंडल यानी कि solar system. So solar system में हम अगर हम बात करें तो सूर्य है और उसके चार ओर चारों ओर जो भ्रमण करने वाले ग्रह हैं, ठीक है, तो वो कितने हैं? आठ ग्रह हैं, 205 उपग्रह हैं, धूमकेतु हैं, उल्काएं हैं, क्षुद्र ग्रह हैं और संयुक्त रूप से इसी को क्या बोला जाता है? सौरमंडल बोला जाता है। निर्माण की बात करें तो 4.6 बिलियन वर्ष पूर्व जो है इसका निर्माण हुआ था। अब यहाँ पर हम सबसे पहले बात करते हैं सन की यानी कि सूर्य की। तो सूर्य जो कि हमारा क्या है, सौरमंडल का जन्मदाता है, एक तारा है, ये सबको पता है, ठीक है। और ऊर्जा और प्रकाश इसी से हमें मिलता है, ये भी आपको ऑलरेडी पता है। सूर्य की ऊर्जा या फिर हम कहें तो यही पृथ्वी पर पूरा हमारा ऊर्जा का स्रोत है। बिना सूर्य की ऊर्जा के तो लाइफ पॉसिबल ही नहीं है अर्थ पर, ठीक है। तो सूर्य की ऊर्जा का स्रोत है और उसके केंद्र में हाइड्रोजन परमाणु को जो नाभिकीय संलयन होता है, जो अभी हमने बताया था कि नाभिकीय संलयन का मतलब क्या है, हाइड्रोजन एटम दो मिलेंगे और उनसे क्या होगा, एक हीलियम नाभिक बनेगा और बहुत ज़्यादा मात्रा में उसमें एनर्जी लिबरेट होगी, निकलेगी, ठीक है। और वही वो सोर्स है जिससे सूरज पे ऊर्जा मिलती है, मतलब सूरज पे ऊर्जा बनती है, ठीक है। सो सौर परिवार की अगर हम बात करें तो इसके द्रव्यमान जो है लगभग निन्यानवे दशमलव आठ प्रतिशत सूर्य में ही निहित है और इसकी अत्यधिक गुरुत्वाकर्षण शक्ति के कारण जो दूसरे ग्रह हैं वो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। अब हम बात करते हैं स्ट्रक्चर ऑफ सन की। सूर्य का जो भाग हमें अपनी आंखों से दिखाई देता है उसको क्या बोला जाता है, प्रकाश मंडल। और सूर्य का जो बाहर का भाग होता है, सबसे बाहर का, सबसे आउटर मोस्ट, जिस जो केवल सूर्य ग्रहण के समय ही दिखाई पड़ता है, उसको क्या बोला जाता है, कोरोना। ये गूगल उस पर यूट्यूब पे आप कभी सर्च करिएगा तो आपको ये देखने को मिलेगा, बहुत ही सुंदर आकृति बनती है, एक रिंग लाइक स्ट्रक्चर बनता है, ठीक है।
इसके बाद कभी-कभी प्रकाश मंडल से परमाणुओं का तूफान इतने अधिक वेग से निकलता है कि सूर्य की आकर्षण सीमा को पार कर पार कर जाता है और अंतरिक्ष में चला जाता है और इसी को सोलर फ्लेयर्स बोलते हैं, यानी कि सौर ज्वाला कहा जाता है। जब यह पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करती हैं तो हवा के कणों से टकराकर रंगीन प्रकाश यानी कि ऑरोरा लाइट ये उत्पन्न करते हैं, जिसे उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव पर देखा जा सकता है। मतलब ये हमारी पृथ्वी है तो यहाँ पर आपका ये ऑरोरा लाइट्स आती हैं और यहाँ पर दिखाई पड़ती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इसको देखा जा सकता है। उत्तरी ध्रुव पर इसको क्या बोला जाता है, ऑरोरा बोरियलिसिस बोला जाता है और दक्षिणी ध्रुव पर ऑरोरा ऑस्ट्रेलिसिस ये बोला जाता है। आगे चलते हैं। सौर ज्वाला ये जहाँ से निकलती है वहाँ पर काले धब्बे से दिखाई पड़ते हैं और इन्हें ही सौर कलंक या फिर सन स्पॉट्स ये बोला जाता है। ये सूर्य के अपेक्षाकृत ठंडे भाग होते हैं। इसका तापमान 1500 डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है। सौर कलंक प्रबल चुंबकीय विकिरण उत्सर्जित करता है, यानी कि सन स्पॉट्स जो हैं ये क्या निकालते हैं, इनके इनसे निकलता है चुंबकीय विकिरण, यानी कि जो आपका मैग्नेटिक रेडिएशन है वो यहाँ से निकलता है, जो पृथ्वी के बेतार संचार व्यवस्था को बाधित करता है। इनके बनने बिगड़ने की प्रक्रिया जो है औसतन 11 वर्षों में पूरी होती है, जिसे सौर कलंक चक्र यानी कि सन स्पॉट साइकिल कहते हैं। तो ये आपको इसके बारे में याद रखना है कि 11 वर्षों में ये पूरी होती है, जिसको हम सन स्पॉट साइकिल बोल लेते हैं। और ये जो आपके सौर स्पॉट्स हैं या फिर सन स्पॉट्स हैं या फिर सौर कलंक है, ये जो है प्रबल चुंबकीय विकिरण उत्सर्जित करते हैं, ठीक है। अब जो हमारे ये सन स्पॉट्स हैं, इसकी तीव्रता की बात करें तो इसकी तीव्रता पिछले 100 वर्षों में यानी कि वर्ष 2019 में सबसे कम रही थी, ठीक है। और इसे सौर न्यूनतम या फिर सोलर मिनिमम के रूप में भी जाना जाता है। और वैज्ञानिकों ने क्या बताया कि वर्तमान में 11 वर्ष का नया सौर चक्र यानी कि 25वां ये प्रारंभ हो गया है। चलिए अब कुछ और चीज़ें देखते हैं यहाँ पर। तो आगे हम बात करते हैं सौरमंडल की यानी कि सोलर सिस्टम की। तो आप सबको पता है कि टोटल आठ ग्रह हैं। इसके अलावा धूमकेतु, उल्काएं और क्षुद्र ग्रह ये भी सौरमंडल का ही एक पार्ट है। इसके निर्माण की बात करें तो लगभग 4.6 बिलियन साल पहले जो है इसका निर्माण हुआ था। अब सोलर सिस्टम में हम सबसे पहले चलते हैं सूरज की तरफ यानी कि सूर्य की ओर, या फिर कहें तो सन। तो सन के बारे में आप सबको पता है कि बिना इसके अर्थ पर लाइफ पॉसिबल नहीं होती और अर्थ पर जो मेन एनर्जी सोर्स है दैट इज़ ओनली सन, ठीक है। मतलब जो नेचुरल सोर्स है जो कि हमारा सन है, अगर सन नहीं होगा तो किसी भी प्रकार की कोई भी ऊर्जा एग्जिस्ट नहीं कर पाएगी अर्थ पर, लाइफ भी पॉसिबल नहीं है। सो यहाँ पर अगर हम बात करें कि सूर्य की, तो ये सौरमंडल का जन्मदाता है।
एक तारा है और यहाँ पर जो ऊर्जा का स्रोत है, यानी कि सूर्य में जो ऊर्जा होती है उसका रीज़न क्या है, क्योंकि वहाँ पर नाभिकीय संलयन यानी कि न्यूक्लियर फ्यूजन की रिएक्शन होती रहती है। न्यूक्लियर फ्यूजन हमने अभी देखा था कि जब दो हाइड्रोजन एटम आपस में मिलते हैं उसमें बहुत ज़्यादा एनर्जी लिबरेट होती है, निकलती है और एक हीलियम नाभिक बनता है। ये प्रक्रिया सतत रूप से चलती रहती है सूरज पर और उसी वजह से उसके अंदर कंटिन्यूटी में जो एनर्जी है वो प्रोड्यूस होती रहती है। सौर परिवार के द्रव्यमान का लगभग निन्यानवे दशमलव आठ प्रतिशत सूर्य में ही निहित है और इसकी अत्यधिक गुरुत्वाकर्षण शक्ति के कारण अन्य ग्रह जो हैं वो इसके चक्कर लगाते हैं। ठीक है, आगे हम बात करें स्ट्रक्चर यानी कि सूर्य का जो स्ट्रक्चर है उसके बारे में। तो सूर्य के स्ट्रक्चर की बात करें, जिस पार्ट को हम अपनी आंखों से देख पाते हैं उसको क्या बोलते हैं, प्रकाश मंडल यानी कि फोटोस्फीयर। सूर्य का जो बाह्यतम भाग है यानी कि जो उसका आउटर मोस्ट एरिया है, जो केवल सूर्य ग्रहण के समय दिखाई पड़ता है उसको क्या बोलते हैं, कोरोना। ठीक है, कभी-कभी प्रकाश मंडल से परमाणुओं का तूफान इतने अधिक तेज वेग से निकलता है कि वह सूर्य की आकर्षण शक्ति को पार कर जाता है, जिसको हम लोग ध्रुवों पर देख पाते हैं और उसको जो है सौर ज्वाला के रूप में हम लोग देखते हैं ध्रुवों पर। अगर हम उत्तरी ध्रुव की बात करें तो उत्तरी ध्रुव पर इसको ओरेरा बोरियलिस बोला जाता है, वहीं दक्षिणी ध्रुव पर ओरेला ऑस्ट्रेलिस बोला जाता है। ठीक है, सो ये सारी चीज़ है इसके बारे में। बाकी अगर हम बात करें सौर ज्वाला ये कहाँ से निकलती है और यहाँ पर मतलब जहाँ से ये निकलती है सौर ज्वाला या फिर जो सन फ्लेम्स की अभी हमने बात करी जो हम नॉर्थ और साउथ पोल पर देखते हैं जिसकी वजह से प्रकाश उत्पन्न होता है, तो ये जो निकलती है जहाँ से वहाँ पर क्या होता है, काले धब्बे पड़ जाते हैं जिन्हें क्या बोला जाता है, सौर कलंक यानी कि सन स्पॉट्स बोला जाता है। और ये सूर्य के अपेक्षाकृत ठंडे भाग हैं जिसका तापमान 1500 डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है। सूर्य कलंक या फिर सन स्पॉट्स यहाँ पर चुंबकीय विकिरण यानी कि आपका जो मैग्नेटिक रेडिएशन है वो उत्सर्जित होता है, जो पृथ्वी पर जो बेतार संचार व्यवस्था है उसको बाधित करता है। इनके बढ़ने बिगड़ने की प्रक्रिया औसतन 11 वर्षों में पूरी होती है, जिसे सौर कलंक चक्र यानी कि सन स्पॉट साइकिल बोला जाता है। आगे हम बात करें तो सौर कलंकों की तीव्रता पिछले 100 वर्षों में से 2019 में सबसे कम रही थी और इसको सौर न्यूनतम या फिर सोलर मिनिमम के रूप में भी जाना जाता है। ठीक है, सो इसके बाद आगे हम बात करें तो ये एक टेबल यहाँ पर गिवन है बुक में जिसमें सूर्य से रिलेटेड कुछ विशिष्ट तत्व दिए हुए हैं। अब जो आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखने हैं सिर्फ उनकी बात करेंगे। पहला, पृथ्वी से न्यूनतम दूरी 14.70 करोड़ किलोमीटर, पृथ्वी से अधिकतम दूरी पंद्रह दशमलव इक्कीस करोड़ किलोमीटर। ये दो चीज़ याद रखनी है। सूर्य के व्यास को याद रखने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। पृथ्वी से इसकी माध्य दूरी के बारे में भी कुछ नहीं हमें पता होगा, तब भी चलेगा, ये कभी एग्जाम में नहीं आएगा। अच्छा, आयतन की बात करें तो पृथ्वी से लगभग तेरह लाख गुना ज़्यादा इसका आयतन है सूरज का। वहीं इसके द्रव्यमान की बात करें तो इसको भी यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके बाद जो यहाँ पर इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो है इसका रासायनिक संगठन, जो आपको यहाँ पर याद रखना है, ठीक है। सो रासायनिक संगठन में हाइड्रोजन, ये तो अभी आपको समझ में आ गया क्योंकि वहाँ पर न्यूक्लियर फ्यूजन होता है सन पर और उसमें हीलियम नाभिक मतलब हीलियम बनता है उसमें, ठीक है। तो सब मेनली क्या है, मेनली हाइड्रोजन है। अगर हाइड्रोजन नहीं होगा तो हीलियम भी नहीं बनेगा, ऑब्वियस सी बात है। सो हाइड्रोजन और हीलियम दो मेन रासायनिक तत्व हैं जो वहाँ पर बनते हैं। इसके बाद फोटोस्फीयर ताप की बात करें, जो अभी हमने प्रकाश मंडल की बात करी, तो ये हमारा कितना है, 6000 डिग्री सेल्सियस। केंद्र के ताप की बात करें तो 15 मिलियन डिग्री सेल्सियस। सूर्य के जो धब्बे हैं इनका ताप कितना होता है, 1500 डिग्री सेल्सियस, इसको अभी हमने देखा है, ठीक है। और ऊर्जा का जो उत्सर्जन है ये यहाँ पर याद रखने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा जो मेन पॉइंट आपको याद रखना है वो यहाँ पर है कि एक पारसेक, ये जो दूरी की सबसे बड़ी इकाई है, इसका प्रकाश वर्ष के साथ में क्या संयोजन है, तो 3.6 प्रकाश वर्ष यानी कि लाइट ईयर, ठीक है। तो ये अक्सर एग्जाम में पूछा गया है कि one parsec equal to how many light years, तो आपको याद रखना है 3.6। एक प्रकाश वर्ष का मतलब क्या है कि सूर्य के प्रकाश द्वारा एक वर्ष में तय की गई दूरी 9.46 इंटू टेन की पावर ट्वेल्व, ठीक है। तो 9.46 point four six into ten की पावर ट्वेल्व किलोमीटर, ये एक प्रकाश वर्ष जो है किलोमीटर में अगर इसको लिखना होगा तो कितना आएगा आपका 9.46 point four six into ten की पावर ट्वेल्व किलोमीटर। अच्छा, सूर्य के प्रकाश की चाल, ये भी पूछा गया क्वेश्चन है, तो थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड, इसको आप याद रखिएगा। सूर्य से पृथ्वी तक प्रकाश पहुंचने में कितना समय लगता है, आठ मिनट बीस सेकेंड, ये आपको यहाँ पर याद रखना है। सूर्य की जो एज है ये लगभग पाँच बिलियन वर्ष है, इस चीज़ को यहाँ पर याद रखिएगा। बाकी इसमें कुछ और ख़ास नहीं है इस टेबल में, ये सारे पॉइंट थे जो आपको याद रखने, ये मैंने आपको बताए हैं, इनको याद रखिएगा। इसके बाद आगे हम देखें तो सूर्य की जो आंतरिक संरचना है इसको एक बार यहाँ पर हम देख सकते हैं। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं किसकी, क्रोड यानी कि कोर की, जहाँ पर नाभिकीय संलयन की अभिक्रिया होती है, जहाँ पर दो हाइड्रोजन एटम मिलते हैं और फाइनली हीलियम निकलता है और बहुत सारी ऊर्जा यहाँ पर उत्सर्जित होती है, ठीक है। इसके बाद ये जो पार्ट है ये मेखला है, यहाँ पर विकिरण होता है। इसके बाद आगे हम देखें तो ये है आपका सूर्य किरीट या फिर कोरोना, ये जो आप लाइन देख रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर तापमंडल की सबसे ऊपरी ये परत है। सौर कलंक यहाँ पर बनते हैं। वर्णमंडल ये इधर वाला है, ये सूर्य का निचला ताप मंडल है और वायुमंडल की लाल ऊपरी सतह है। प्रकाश मंडल सूर्य का सबसे निचली दीप्तिमान सतह है, ये दीप्तिमान सतह है और संवहनीय मेखला, ये कुछ इसके सूरज के जो आंतरिक संरचना के बारे में यहाँ पर दिया हुआ है। तो एक एक करके अब यहाँ पर जो और चीज़ें दे रखी हैं सूर्य से रिलेटेड उसको यहाँ पर कवर कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात करें कि सूर्य के कोरोना का अध्ययन और पृथ्वी पर इलेक्ट्रॉनिक संचार में व्यवधान पैदा करने वाली जो सौर लपटें हैं, इसकी जानकारी प्राप्त करने के लिए इसरो ने आदित्य एल वन उपग्रह के प्रक्षेपण की योजना बनाई है। ठीक है, सो आपको यहाँ पर ये चीज़ याद रखनी है कि आदित्य एल वन ये जो उपग्रह है इसरो के द्वारा जिसको प्रक्षेपित किया जाएगा, इसका मेन काम क्या होगा कि सूर्य के कोरोना को स्टडी करना और पृथ्वी पर जो इलेक्ट्रॉनिक संचार है उसको किस तरीके से ये बाधित करता है, इसके बारे में पता करना। ठीक है, इसमें इसका जो प्रक्षेपण है ये वर्ष 2022 में किया जाएगा। आदित्य एल वन उपग्रह सोलर कोरोनोग्राफ यंत्र की मदद से सूर्य के सबसे बाह्य भाग का अध्ययन करेगा। सो ये हमें याद रखना है, जो यंत्र है सोलर कोरोनोग्राफ। सूर्य के बाहरी कोरोना से सौर हवा के कणों के संक्रमण का अध्ययन करने के लिए नासा ने पंच यानी कि polarimeter to unify the corona and heliosphere, PUNCH, ये इसका फुल फॉर्म ज़रूर आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और ट्रेसर्स, अब ट्रेसर्स का जो फुल फॉर्म है इसको भी एक बार देख लेते हैं। The tandem reconnect and corps electrodynamics reconnaissance satellite. ठीक है, तो ये क्या है, ट्रेसर्स। इसकी घोषणा किसने करी थी, नासा ने। इन दोनों मिशनों को अगस्त 2022 तक प्रक्षेपित किए जाने की योजना थी। 30 मार्च 2020 को नासा ने सूर्य की उत्पत्ति और सूर्य पर जो होने वाले विशाल मौसमी अंतरिक्ष तूफान है, जिन्हें सौर कण तूफान कहा जाता है, उसके बारे में अध्ययन करने के लिए सनराइज, ये सारे जो मिशंस हैं, कौन-कौन से एजेंसी ने इनको लॉन्च किया, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, इससे रिलेटेड आ जाता है क्वेश्चन। तो सनराइज में क्या है, sun radio interferometer space experiment, that is called sunrise. इस मिशन की घोषणा की थी। इसमें छः क्यूबसेट्स शामिल हैं जो एक बड़े रेडियो टेलीस्कोप के रूप में काम करेंगे और सौर प्रणाली की क्रियाविधि से संबंधित जानकारी एकत्रित करने का काम करेंगे। इसके बाद अक्टूबर 2021 चाइना ने अंतरिक्ष में अपना सौर अन्वेषण उपग्रह यानी कि सोलर एक्सप्लोरेशन सैटेलाइट इसको प्रक्षेपित किया। अब इसका नाम यहाँ पर आपको याद रखना है, शीहे इसका नाम है। और ये जो उपग्रह है ये तकरीबन 517 किलोमीटर की ऊंचाई पर सूर्य तुल्यकालिका कक्षा में संचालित होगा और इसके द्वारा शोधकर्ता जो है सौर ज्वाला के दौरान सूर्य में होने वाले परिवर्तनों का निरीक्षण करने में उनको हेल्प मिलेगी। सूर्य के अत्यंत समीप से उसके अध्ययन हेतु पार्कर सौर प्रोब जो नासा का मिशन है, जो लिविंग विद द स्टार कार्यक्रम का एक हिस्सा है, ठीक है। और ये मिशन 12 अगस्त 2018 के मध्य कैनेडी स्पेस सेंटर से डेल्टा फोर प्रक्षेपण यान द्वारा अंतरिक्ष में भेजा गया था। इस मिशन का उद्देश्य क्या था कि सौर पवन स्रोतों के आधार पर प्लाज्मा तथा चुंबकीय क्षेत्र की संरचना और गतिशीलता और प्रभाव का तथा उस ऊर्जा का पता लगाना जो कोरोना यानी कि सूर्य किरीट, ताप और सौर पवनों यानी कि सोलर विंड्स को गति प्रदान करता है। ठीक है, ये जो मेन मेन है आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि कौन-कौन से एजेंसी के द्वारा छोड़े गए ये यान थे, या मतलब जो उनका मिशन था कौन-कौन सी एजेंसी के द्वारा ये मिशन स्टार्ट किया गया। ठीक है, सो अप्रैल 2021 को ये जो अंतरिक्ष यान है ये सूर्य के बाहर वायुमंडल यानी कि कोरोना के मध्य में उड़ान भरी और इतिहास में पहली बार किसी मानव निर्मित अंतरिक्ष यान ने सूर्य के कोरोना को छुआ। और ये अंतरिक्ष यान 2025 में सूर्य से इकसठ दशमलव छः लाख किलोमीटर दूरी तक पहुंचेगा, जो सूर्य से उसकी निकटतम दूरी होगी। ठीक है, सो ये सारी चीज़ इसके बारे में थी। इसके बाद आगे हम मूव करते हैं, नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है प्लैनेट्स के बारे में। तो सूर्य को देख लिया हमने, अब प्लैनेट्स को देखते हैं। तो तारों की परिक्रमा करने वाले प्रकाश रहित आकाशीय पिंड, इनको क्या बोला जाता है? ग्रह। तो ग्रह की डेफिनेशन आपको याद रखनी है कि ग्रहों में अपना प्रकाश नहीं होता और ये तारों की परिक्रमा करते हैं। जैसे कि हमारी जो अर्थ है वो किसकी परिक्रमा कर रहा है? सन की। अर्थ पर अपनी लाइट नहीं है और वो किसकी ऊर्जा से काम चलाता है? सूरज की। ठीक है, उसी की वो परिक्रमा करता है। ये सूर्य से ही निकले हुए पिंड हैं और सूर्य की परिक्रमा करते हैं, इनका अपना प्रकाश नहीं होता, अतः ये सूर्य के प्रकाश से ही प्रकाशित होते हैं और ऊष्मा प्राप्त करते हैं। सभी ग्रह सूर्य की परिक्रमा पश्चिम से पूर्व दिशा, दिशा में करते हैं, लेकिन अब ये दो यहाँ पर जो अपवाद हैं, इन दोनों अपवाद को याद रखना है। एक तो शुक्र है और दूसरा अरुण है, इसके अपवाद हैं और ये सूर्य के चारों ओर पूर्व से पश्चिम की दिशा में परिभ्रमण करते हैं। तो एक तो शुक्र और दूसरा अरुण, ये दो जो हैं ये पूर्व से पश्चिम परिक्रमा करते हैं। अब बात यहाँ पर दी हुई है कि आंतरिक ग्रह जिसमें इनर प्लैनेट्स, इसके अंतर्गत बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल हैं। ठीक है, और सूर्य से निकटता के कारण ये भारी पदार्थों से निर्मित होते हैं, जबकि जो आउटर प्लैनेट्स हैं जिसमें बृहस्पति है, शनि है, अरुण है और वरुण आते हैं, ये हल्के पदार्थों के बने हुए हैं और ये सूरज से दूर हैं। आकार में ये बड़े हैं, ठीक है, और इसीलिए इन ग्रहों को ग्रेट प्लैनेट्स भी कहा जाता है। सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है आपका? बृहस्पति यानी कि जुपिटर, और सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? बुध यानी कि मरकरी। सौरमंडल के ग्रहों का सूर्य से दूरी के बढ़ते क्रमों में विवरण, अब इस विवरण को एक बार देख लेते हैं।
सो, ये जो आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं ये तो रहा सन, और सन के बाद सबसे जो नियर बाई है वो कौन सा है, बुध है। इसके बाद आता है आपका शुक्र, उसके बाद आता है पृथ्वी, ठीक है, फिर मंगल, और यहाँ पर आपका क्षुद्र ग्रह की बेल्ट आती है। इसके बाद आता है यहाँ पर बृहस्पति, बृहस्पति के बाद आता है शनि, शनि के बाद आता है अरुण, और इसके बाद आता है आपका वरुण। तो ये एक पूरा चक्र है कि किस तरीके से यहाँ पर ग्रहों का अरेंजमेंट रहता है, ठीक है, सूरज से बढ़ती हुई दूरी के क्रम में। सो ये जो यहाँ से ग्रह हैं आपके बुध से लेकर और जस्ट अ सेकेंड मंगल तक, ठीक है, ये जो ग्रह हैं ये सारे ग्रह क्या कहलाते हैं, इनर प्लैनेट्स कहलाते हैं, यानी कि आंतरिक ग्रह कहलाते हैं। और जो इधर वाले हैं ये, ये जो आप देख रहे हैं जिसमें बृहस्पति है, वरुण है, शनि है और अरुण है, ये सारे क्या हैं आपके, ये बाह्य ग्रह कहलाते हैं, ठीक है। इनको जोवियन ग्रह बोला जाता है और इनको पार्थिव ग्रह बोला जाता है। ये सारे।